जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। जैसा कि देखिए, अब CTET के एग्ज़ाम में लगभग कुल मिलाकर के एक महीने का समय रह रहा है और एक महीने में आपको किस तरीके से तैयारी करनी है, उसमें सबसे अहम रोल जो होता है वो होता है आपके mock test का, ठीक है ना। mock test बोल लो या प्रैक्टिस सेट इसे बोला जाता है, ठीक है ना। तो इसका सबसे ज़्यादा महत्व होता है, लेकिन इसमें कई सारे बच्चे कई तरीके से कंफ्यूज्ड हैं, सही तरीके से अटेम्प्ट नहीं करते हैं। mock test लगाने का सही स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए और उसका एनालिसिस कितना इंपॉर्टेंट है, आज उन्हीं सारी बातों पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो जो लोग भी चैनल पे नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ ना कुछ बेनिफिट देखने को मिलेगा। आप देखेंगे आज के बाद जब आप टेस्ट देंगे तो आपके नंबर में ज़रूर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है ना। सबसे पहले तो हम ये कहेंगे कि जो लोग mock test नहीं देते हैं तो उनको मॉक ज़रूर लगाना चाहिए, ठीक है ना। जितना इंपॉर्टेंस होता है फॉर्म भरना, उतना ही इंपॉर्टेंस होता है किसी भी एग्जाम के लिए mock test लगाना। अगर हम इनके कुछ महत्वपूर्ण बातों की ये चर्चा करें कि क्यों इंपॉर्टेंट है, देखिए सबसे पहले कि mock test से आप अपनी तैयारी का आकलन कर पाते हैं कि आपको अब किस सब्जेक्ट में कितनी PREPRATION हो रखी है, ठीक है ना। तो उसके बाद दूसरा आपको क्या बेनिफिट मिलता है कि आपको पता चलता है कि कमज़ोर क्षेत्र कौन सा है, मतलब कि किस सब्जेक्ट में आपके कम नंबर आ रहे हैं, कौन सा टॉपिक सब्जेक्ट में पर्टिकुलर कौन सा टॉपिक आपका वीक है, वो आपको पता चल जाता है, ठीक है ना। अगला क्या आपको बेनिफिट है, mock test से आप समय का प्रबंध कर सकते हैं। देखिए CTET के एग्जाम में अगर मैं बात करूं तो टाइम मैनेजमेंट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। अभी मैं उसी पे आऊँगा चर्चा, मेन उद्देश्य हमारा टाइम मैनेज को ही लेकर के है, ठीक है ना। ये एक तो ये आपका बेनिफिट हो जाता है। दूसरा क्या है, मॉक mock test से आप परीक्षा के लिए तैयार हो सकते हैं आसानी से, आपको समझ आ जाता है। अगला क्या है, और mock test का सबसे ज़्यादा रोल क्या होता है कि आपके आत्मविश्वास यानी कि कॉन्फिडेंस का इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। जब आप mock test लगा करके जाएंगे ना पेपर में तो आप एक अलग कॉन्फिडेंस लेवल देखेंगे अपना, ठीक है ना। अब हम कुल मिलाकर के चर्चा करते हैं कि ये तो हमें फ़ायदा हो गया, हमें समझ में आ गया कि तो अच्छा ही है, इसलिए हम मॉक लगाते हैं। लेकिन mock test लगाना कैसे है, ठीक है ना। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, mock test लगाते टाइम आपको स्टॉप वॉच यानी कि टाइमर जरूर रखना है। अगर आप ऑफलाइन mock test लगा रहे हैं, जैसे बाजार से जा करके mock test लेके आए हैं, उसको अगर लगा रहे हैं तो आपको मोबाइल में या कहीं पे भी घड़ी में स्टॉप वॉच चालू कर लेना है, गिवन टाइम में ही आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। या फिर अगर आप ऑनलाइन लगाए हैं तो उसमें टाइमर लगा होता है। और कोशिश करिए कि जो आपका mock test है ये एक बार में कंप्लीट करें। मैंने कुछ बच्चों को ऐसा देखा है, वो mock test को आधा लगा लिया, आधा छोड़ करके खाना खाने चले गए, फिर आधा लगा रहे हैं। ये गलती नहीं करनी है, एकदम सीरियस होकर के एग्जाम की तरह आपको लगाना है, ठीक है। जैसे एग्जाम में लगाओगे, एग्जाम पेपर करोगे, ठीक है। ये बात आपको पता चल गई। अच्छा, और एक चीज़ ये ध्यान देना कि mock test आपको फुल लगाना है। कुछ लोग खुद को समझाते हैं कि अभी नहीं, अभी मेरा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, ये वीडियो नहीं कंप्लीट हुई, वो नहीं कंप्लीट हुई, अभी थोड़ी देर बाद मॉक लगाऊंगा, अभी से नहीं कल से लगाऊंगा, नहीं, आपको अभी से मॉक लगाना है। कम से कम 10 और ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना लगा सकते हो उतने मॉक अगर प्रैक्टिस करके जाते हो, यकीन मानिए आपका 120 आप चाहे किसी भी लेवल पे 120 प्लस आ जाएंगे, ठीक है ना। और उसके बाद मॉक लगाने के बाद उसका एनालिसिस कीजिए। जब आप एनालिसिस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है ना, कि कौन सा पार्ट जो है टाइम वो आपका वीक है, कौन सा स्ट्रांग है। तो जो वीक चैप्टर है आपके, ठीक है ना, चाहे वो किसी सब्जेक्ट के हो, तो उनके थ्योरी आप पढ़ डालो। जैसे अगर मान लो आपके मैथ में कम नंबर आते हैं या साइंस में कम आते हैं, तो आप चैनल पे आकर के पढ़ सकते हैं। हमने आप लोगों को पूरा मैथ का कॉन्सेप्ट वो एनसीईआरटी बेस पे और साइंस का पूरा एनसीईआरटी बेस पे कंप्लीट पढ़ा रखा है, ठीक है ना। वहाँ से क्लियर करके दोबारा मॉक दे सकते हैं। अब देखिए अगला क्या है, टाइम टेकिंग का क्या रोल है। देखो जब आप मॉक लगाओ ना तो आप देखो सबसे पहले उस पार्ट को अटेम्प्ट करो जिसमें आपको लगता है कि मैं ज़्यादा टाइम लेता हूँ। जैसे कुछ बच्चों को लगता है कि उनकी मैथ्स में ज़्यादा टाइम जाते हैं, तो जब भी आप mock test लगाओ तो सबसे पहले मैथ वाले पार्ट को करो, ठीक है ना। उसके बाद आपको अगर लगता है कि साइंस भी थोड़ा टाइम लेता है तो फिर साइंस अटेम्प्ट करो। अगर जिस चैप्टर में आपको लगता है कि आप सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस है ना, तो उस चैप्टर को यानी कि उस सब्जेक्ट को सबसे लास्ट में लेना, ठीक है ना। जैसे अगर आपको ये लगता है कि लैंग्वेज में आप बहुत स्ट्रांग है, तो आप सबसे लास्ट में कौन सा अटेम्प्ट करेंगे, लैंग्वेज अटेम्प्ट करना, ठीक है ना। इससे बेनिफिट क्या होगा, मान लो अगर आपको मैथ और साइंस में ज़्यादा टाइम लग भी गए तो आप अपने स्ट्रांग सब्जेक्ट को 10 मिनट के अंदर भी सारा का सारा अटेम्प्ट कर सकते हो, तो ये बेनिफिट होता है। तो कोशिश कीजिए इस पैटर्न को फॉलो करने के लिए। और जो लोग टेस्ट नहीं लगा रहे हैं उन सबको मैं यही सलाह दूंगा कि टेस्ट पेपर जरूर लगाइए, ठीक है ना। बिना टेस्ट पेपर लगाए आप पेपर देने नहीं जाइए, ठीक है ना। बाकी अगर आपको और भी कुछ लगता है कि इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है, कोई और प्रॉब्लम है, पर्सनली आपको अगर बात करनी है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपसे ज़रूर चैट करूंगा। इस मामले पे मैं बहुत साथ देता हूं कि अगर आपको लगता है कभी भी आपको आपका कॉन्फिडेंस लूज हो रहा है या हमारे टेस्ट में नंबर नहीं आ रहे हैं, तो देखिए कुछ लोगों की हर एक व्यक्ति का होता है ना इंडिविजुअलिटी का कॉन्सेप्ट होता है, सीडीपी में हम लोग पढ़ते हैं, तो कुछ लोगों का डायग्नोस करके एक एक दूसरे से ही बात करके समझ में आ गया। ये तो एक जनरल बात हो गई कि इस पैटर्न को तो सबको फॉलो करना है, ठीक है ना। तो चलिए आज की वीडियो यहीं तक रखेंगे। होप सो आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी, और अगर पसंद आई ये वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए bye bye, take care, thank you so much, जय हिंद।